अस्सलाम everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ nariyal ki chatni और sweetcorn vada की रेसिपी। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो यहाँ sweetcorn vada बनाने के लिए मैं यहाँ ले रही हूँ कॉर्न्स। मैं यहाँ इन कॉर्न्स को कोकोनट ग्रेटर की हेल्प से ब्लेंड करूँगी। तो अब आप देख सकते हैं कि हमारे जो कॉर्न्स हैं वो अच्छे से ब्लेंड हो चुके हैं। इसी तरह हम सारे कॉर्न्स को ब्लेंड करेंगे। अब हम यहाँ ले रहे हैं किसा हुआ नारियल चटनी बनाने के लिए। तो पहले हम इस किसे हुए नारियल को 30 टू 45 सेकेंड के लिए अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करने के बाद हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम यहाँ चटनी बनाने की तैयारी करेंगे। हम यहाँ मिक्सी का जार लेंगे, उसमें नारियल ऐड करेंगे, इसमें वन स्पून ज़ीरा ऐड करेंगे, थोड़ा सा कोरिएंडर ऐड करेंगे और टू थ्री ग्रीन चिली ऐड करेंगे एंड सॉल्ट टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना भी आपको लगे उतना। इसके बाद हम इसे मिक्सी में अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। ब्लेंड करने के बाद हम इसमें थ्री टू फोर स्पून दही ऐड करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और हमारी चटनी रेडी हो चुकी है। अब हम वड़े का बैटर रेडी करेंगे। बैटर रेडी करने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे टू अनियन, थोड़ी सी green chilli, coriander, half spoon हल्दी, नमक जितना आप चाहें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम पैन में ऑयल गर्म होने के लिए रखेंगे। अब हमारा बैटर रेडी है। अब हम चेक करेंगे कि ऑयल गर्म हुआ है या नहीं। तो आप देख सकते हैं हमारा ऑयल बिल्कुल रेडी है। अब हम इस तरह से वड़े बनाएंगे और इन्हें डीप फ्राई करेंगे। इसे हमें इतना फ्राई करना है जब तक कि ये लाइट गोल्डन ना हो जाए।
इसी तरह से आप अपने सारे वड़े को फ्राई कर लीजिए। और आप देख सकते हैं आपके वड़े और nariyal ki chatni तैयार है। आप इसे अब सर्व कर सकते हैं। ओके, तो आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।